Hello friends and my dear students, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, आज मैं आप लोगों के लिए एक अलग सा वीडियो लेकर के आया हूं। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे मैसेज किए थे कि सर English में Maximum marks कैसे प्राप्त करें। जैसे कुछ स्टूडेंट्स का मन है कि सर मुझे English में 95 मार्क्स अचीव करना है, कुछ स्टूडेंट्स का कहना है सर मुझे नाइन 93 मार्क्स अचीव करना है, कुछ लोगों का कहना है 98 मार्क्स अचीव करना है। तो how to achieve maximum marks in English, मतलब Maximum marks English में कैसे प्राप्त किया जा सकता है। तो इसके लिए मैं आप लोगों को तीन वे बताऊंगा, तीन तरीका बताऊंगा जिससे आप Maximum marks English में प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मुझे English में अच्छा मार्क्स लाना चाहिए तो प्लीज़ मेरा एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि Maximum marks English में कैसे लाया जा सकता है। तो चलिए बिना किसी देर के हम लोग स्टार्ट करते हैं, फटाफट आप लोग तैयार हो जाइए। तो देखिए, जैसा कि मैंने यहाँ आप लोगों का जो क्वेश्चन था वही सेम लिखा हुआ है, तो ध्यान से देखिए। How to achieve, how to achieve maximum marks in English, मतलब maximum marks, maximum it means अधिकतम, Maximum marks English में कैसे प्राप्त किया जा सकता है। जैसे कुछ स्टूडेंट का कहना है सर मुझे 95 लाना है, कुछ स्टूडेंट का कहना है सर मुझे 98 लाना है। तो आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं? आप भी प्राप्त कर सकते हैं, बस कुछ ही बातों का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए, इसके लिए मैंने देखिए थ्री वेज लिखे हैं, मतलब तीन तरीके मैंने लिखे हैं। इस तीनों तरीका को यदि आप अपना लेते हैं तो डेफिनेटली आप अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। सबसे पहले तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी होगी कि डोंट do spelling mistake. कुछ बच्चे क्या करते हैं, स्पेलिंग में बहुत ज़्यादा मिस्टेक करते हैं, तो ध्यान देना है प्लीज़, मतलब स्पेलिंग में मिस्टेक ना करें। अगर आप स्पेलिंग में मिस्टेक करते हैं तो जो कॉपी चेक करने वाले हैं उनको लगेगा कि जो है ये बच्चे में दम खम नहीं है, और वो आपका अगर सही भी रहेगा कहीं तो आपका वो मार्क्स काट सकता है। क्योंकि सबसे पहले अगर कोई देखते हैं मतलब चेक करने वाले तो वो आपका स्पेलिंग देखा जाता है। इसीलिए आप कोशिश करें कि स्पेलिंग में आप मिस्टेक ना करें। तो सबसे पहला हमारा था इस don't do spelling mistake. Spelling mistake आपको बिल्कुल नहीं करना है, एकदम कोशिश करना है कि स्पेलिंग को सही सही लिखे। तो चलिए फटाफट के अंदाज में चलते हैं फिर दूसरे वे की तरफ, दूसरे तरीके की तरफ कि दूसरा तरीका क्या है। तो देखिए, जैसा कि मैंने यहाँ लिख दिया है राइट इन गुड हैंडराइटिंग, मतलब आप अच्छे हैंडराइटिंग में लिखें। राइट इन गुड हैंडराइटिंग मतलब अच्छे हैंडराइटिंग में आपको लिखना है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, हैंडराइटिंग में बहुत ज़्यादा मतलब काट कूट करते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर उन्होंने एप्पल लिखे, एप्पल लिख करके वो ऐसे ऐसे कर देते हैं, तो इस तरह से आपको नहीं करना है। इससे क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। आप अगर मान लीजिए एप्पल लिखा है, लिखे हैं और आप मान लीजिए ये गलत हो गया, यहाँ पर मान लीजिए वाई हो गया, जेड हो गया, कुछ हो गया, आप इसको एक बार में इसे काट दें, उसके बाद रहने दें, ज़्यादा उसको ऐसे ऐसे ना करें, ठीक है। एक बार ऐसे कलम चला दें, फिर आगे बढ़ जाएं, आगे लिख दें। इससे क्या होगा कि आपका हैंडराइटिंग बहुत अच्छा लगेगा और आपका मार्क्स नहीं कटेंगे, ठीक है। तो दूसरा तरीका था हमारा क्या कि don't do spelling, sorry, write in good handwriting, मतलब अच्छे हैंडराइटिंग में आपको लिखना है, ठीक है। अगर हैंडराइटिंग आपका गलत होगा, हैंडराइटिंग अच्छा नहीं होगा, तो फिर आपका मार्क्स अच्छा नहीं आ सकता है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं फटाफट तीसरे वे के तरफ और बने रहिए आप। देखिए यहाँ पर जो हमारा तीसरा तरीका है minimum use descriptive type question. अब कहिएगा ये क्या हुआ भाई, दो बात तो हमने समझा। तो इसका मतलब होता है वर्णनात्मक, वर्णनात्मक मतलब वैसे क्वेश्चंस को आपको मिनिमम प्रयोग करना है, बहुत कम से कम यूज करना है, जो कि वर्णन करने वाले क्वेश्चन है। मतलब कहने का मतलब है कुछ बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पर गलतियां क्या करते हैं, मान लीजिए समरी है, क्या है समरी है, तो समरी बच्चे याद कर लेते हैं। मान लीजिए समरी है और उसके अथवा में ट्रांसलेशन दिया हुआ है, तो भाई आप जो है ट्रांसलेशन बनाना, क्योंकि देखिए ट्रांसलेशन यदि आप बनाओगे तो पांच गो बना लेते हो यदि सही सही, तो पांच में पांच मार्क्स आपका फिक्स है। यदि मान लीजिए आप समरी लिखते हैं तो उसमें आपका मार्क्स कट भी सकता है। तो बहुत सारे मतलब डिस्क्रिप्टेड टाइप जो क्वेश्चन वर्णन करने वाला है उस क्वेश्चन को कम से कम लिखिए, मतलब कोशिश करिए जिसमें मेरा मार्क्स नहीं कटे, जिसमें मतलब हम मतलब लाइन बाय लाइन लिख लें, जैसे ट्रांसलेशन बन गया और मान लीजिए पोएट नेम पूछा हुआ है तो पोएट नेम वाला क्वेश्चन बना लिए, मतलब वैसे क्वेश्चंस को यूज करना है जिसमें वर्णन करने वाला कम हो और हमारा जल्दी काम निकल जाए, ठीक है। तो ये भी आपको कोशिश करना है। सबसे बड़ा फैक्ट यही होता है कि बच्चे लैंग्वेज का प्रयोग ज़्यादा करने लगते हैं, जिसके कारण उसका वहाँ पर से भी मार्क्स कट जाता है, ठीक है। तो अगर आप ये तीनों वेज को, ये तीनों तरीके को अच्छी तरह से अपना लेते हैं तो डेफिनेटली आप इंग्लिश में अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, गुड मार्क्स ला सकते हैं, लाइक 95, 98, 96, 97 आप आराम से ला सकते हैं यदि आप तीनों वेज को अपना लेते हैं तो। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल पर यदि आप नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और, और भी दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि जो लोग अच्छा मार्क्स लाना चाहते हैं वो भी ला सके। और यदि आपके मन में कोई एग्ज़ाम से रिलेटेड और भी कोई क्वेश्चन उठ रहे हैं तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं उस पर भी वीडियो बनाने का प्रयास अवश्य करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।